आज हम योगा में ट्विस्ट लाएंगे. साथ में अनार का जूस बना कर उठा फल आसना ब्लेंड आसना बन गया? उभाल आसना अब इस कॉंसेंट्रेट में पानी मिला कर पतला करो और जूस तयार. यह तो जूस के नाम पे एक्स्क्यूस है. ज्यादा तर पाकेट जूस ऐसे ही तो बनते हैं जिनमें हैं कम नियोट्रिशन पर बी नाच्रल का नया 100% पॉमग्रानिट जूस बनता है सीधे 25 अनार के पल्प से कोई कॉंसेंट्रेट से नहीं इंजोई आसना बी नाच्रल 100% पॉमग्रानिट जूस फ्रम इटी सी सिर्फ जूस नो एक्स्क्यूस अब मजा लीजिए बी नाच्रल के लो कॉंसेंट्रेट रेंज का